मैं इतने सारे ICSE बोर्ड की कॉपीज़ को दिखला रहा हूँ और इनमें भी बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस इस तरह से दे दिए गए हैं जो कि आप देखेंगे ये सारे इंस्ट्रक्शंस हैं। अब ये कॉपीज़ है जो हाफ ईयरली एग्जामिनेशन के हैं और चेक किए जाने हैं। तो आखिर मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे CISCE के द्वारा जारी किए गए वो सर्कुलर याद आते हैं जो उसने CISCE ने जो सर्कुलर थर्टींथ जून को जारी किया था और स्कूलों ने उसी सर्कुलर को इस माह नाइन्थ ऑफ सितंबर को रिपीट किया और फिर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को वो सर्कुलर साफ-साफ बताया गया। बताया यह गया कि teachers को अपने क्वेश्चन के आंसर जो निकालने होंगे उसमें काफ़ी कुछ अवेयर रहने होंगे कि स्टूडेंट ने जो कुछ भी आंसर लिखे हैं उन आंसरों में उनके जो प्रोविजंस हैं या आंसर्स हैं ये बहुत हद तक मैच करते हैं कि नहीं करते हैं अप टू द पॉइंट। और जब वे अप टू द पॉइंट लिख रहे हैं क्वेश्चंस के आंसर, देख लीजिए CISCE की है, तो उस दौरान स्टूडेंट ने इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया है कि नहीं फॉलो किया है। और उन सबसे बढ़कर ये जो इंस्ट्रक्शंस दो पेज में ये हॉरिजॉन्टल दिए गए हैं और यही इंस्ट्रक्शंस थे जो कि CISCE ने थर्टीन जून के अपने सर्कुलर में, जिसमें CISCE चीफ गैरी अराथू ने कहा था। और ये मैं पूरे सर्कुलर को साथ एक कॉपीज है और एक कॉपीज यहाँ पर आप देख लेंगे और इसी के साथ एक कॉपीज है वो बताता है CISCE chief executive and secretary of council की स्टूडेंट को नए पैटर्न के हिसाब से कॉपी चेक करने होंगे। सर्कुलर में साफ-साफ बोला गया है कि higher order and critical thinking वाले क्वेश्चंस के एनालाइजिंग में मार्क्स को ब्रेकअप करके देने हैं। मतलब कि कोई क्वेश्चन के अगेंस्ट में टू मार्क्स हैं तो वहां पर टू मार्क्स वाले क्वेश्चन के आंसर देने हैं, थ्री मार्क्स वाले हैं तो थ्री मार्क्स के आंसर देने हैं और फोर मार्क्स वाले हैं तो फोर मार्क्स के आंसर देने हैं। मतलब कि ब्रेकिंग अप के साथ मार्क्स को देने हैं। टू मार्क्स आपने अवार्ड किया और उस दौरान किन किन सेगमेंट में दिया है। इसी तरह से जो चेंज है उस दौरान यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स टेन है तो उस टेन मार्क्स को 2024 में देते समय यह ध्यान रखेंगे कि किस तरह से इसको अवार्ड किया गया। और ये चेंज इन पैटर्न, पैटर्न में चेंजेज को लेकर specimen paper for ICSE and ISC स्कूलों को बताया गया कि मैथ में या फिर फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स है तो बनाए गए न्यूमेरिकल्स में कितने वर्ड यूनिट को फॉलो किए गए हैं और जब वर्ड यूनिट को फॉलो किए गए हैं तब जाकर स्टूडेंट को वो मार्क्स मिलेंगे, अगर नहीं फॉलो किए गए हैं तो वो मार्क्स नहीं मिलेंगे। फिर बताया गया है कि स्टूडेंट ने लर्न करके किसी क्वेश्चन के आंसर दिए हैं तो वहाँ पर मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। और जो भी मास्टर ट्रेनर है यानी कि teachers है, teachers को भी इसके लिए ट्रेनिंग दिया जाए। और आपको बता दूं कि अभी तक करीब चार से ज़्यादा ट्रेनिंग क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट की कॉपी चेकिंग के लिए और छः ट्रेनिंग करीब करीब प्रत्येक क्लास टेंथ के स्टूडेंट को कॉपी चेकिंग के लिए दिए गए हैं। अक्रॉस इंडिया कहा गया है कि स्टूडेंट की कॉपी चेकिंग करते समय जो भी टीचर है किसी भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन के आंसर को निकालते समय सिर्फ वर्ड लिमिट का ही नहीं ख्याल रखें, बल्कि वह इन बातों को भी ध्यान रखें कि किस तरह से यूनिट वाइज प्रिपरेशन और उसके मार्क्स के अलॉटमेंट है। मतलब कि अगर एक चैप्टर है तो इसमें सभी चैप्टर्स में इक्वल मार्क्स के डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, किसी में फोर मार्क्स है, किसी में ट्वेल्व मार्क्स है, किसी में ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Objective, subjective, fill in the blanks, true false, ये सब मिला के तो उन तमाम बातों को ध्यान रखने के साथ क्वेश्चन की सेट होनी है और क्वेश्चंस के आंसर भी निकाले जाने हैं। बायोलॉजी के रूप में यह कहा गया है कि रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन को अपडेटेड फॉर्म में देने हैं जहां पर कि रेफरेंस टू कंटेक्स्ट होंगे। इंग्लिश वन और इंग्लिश टू में आर रेफरेंस टू कंटेक्स्ट के साथ साथ टेक्सचुअल क्वेश्चन मतलब टेक्स्ट पर आधारित क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। और यहाँ पर एक और बात कही गई है कि स्टूडेंट की अगर रटे हुए आंसर है या ऐसे आंसर जो कि किसी तरह से कहीं से मिलते जुलते हैं तो वहाँ पर उनके मार्क्स को डिड्यूस किया जा सकता है। ये खतरनाक या कह लीजिए कि थोड़ा सा डिस्करेजिंग बात है। तो अभी तक ये पता चलिए, अब मैं चल रहा हूँ, इन कॉपी को चेक करूँगा। तब तक के लिए bye for now, see you.